सुक्सम्रधी के लिए दिवाली के दस महा उपाय इस साल दिवाली का त्योहार 12 नवंबर को मनाया जाएगा दिवाली के दिन कुछ खास उपाय करने से घर पर सुक्सम्रधी और धंधान्य में वृध्धी के योग बनते हैं जानिये उपाए दिवाली के दिन 11 कौडिया लेकर नाल कप्रे में बांध कर उसे तिजोरी में रख दें धन वृध्धी के योग बनेंगे दिवाली के दिन लक्ष्मी गणेश बने सिक्के की पूझा करे और चांदी के सिक्कों को पूझा स्थान पर रखे मुख्यद्वार तिजोरी के सामने और लक्ष्मी गणेश के सामने साथ मुखी दीपक जलाए दिवाली के दिन दीपक पाँच कपूर जला कर पूरे घर में घुमाने से नकारात्मक दूर होती है सुख सम्रद्धी में वृद्धी के योग बनेंगे दिवाली की पूजा के दौरान कलश पर आम के पत्ते और नारियल रखें साथ ही कलश के पास दीपक जलाए दीपावली के दिन लक्ष्मी गणेश की प्रतीमा के साथ श्रीयंत्र की स्थापना करें साथ ही श्रीयंत्र की पूजा भी करें दिवाली के दिन पाँच या साथ छोटे छोटे कलश में चावल भर कर रखें दिवाली के अगले दिन सभी कलशों को दान कर दें दिवाली के दिन पान के पाँच पत्तों में पाँच लॉंग बांध देवी लक्ष्मी को चढ़ाएं, फिर घर की पूर्व दिशा में पान के पत्तों को मौली से बांध कर लटकाएं धन्यवाद दोस्तों मिलेंगे अगले विडियो में